नमस्कार दोस्तों हेल्थ इंफो इंडिया यूटूब चैल में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दही खाने के फाइदे और नुक्सान के बारे में अगर आप रोजाना दही का सेवन करते हैं तो स्वास्त के लिए काफी रापकारी हो सकता है अगर आप रोजाना दोपहर के खाने में एक कटोरी दही को शामिल करना चाहते हैं तो यह स्वास्त के लिए काफे फाइदे मन होता है इससे कई तरह की बीमारी दूर हो सकती है हाला कि अगर आपको पहले से सर्दी जुखाम या फिर कोई अने समस्या है तो इस इस्तिती में दही आईए वीडियो में जानते हैं दही खाने के और क्या फाइदे हैं और क्या नुकसान रोजाना दही का सेवन करने से स्वास्त में कई तरह से लाब पहुंच सकता है इससे पाचंत अंत्र को मजबूती मिलती है साथ ही अन्र कई तरह की समस्याएं भी दूर होती है जैसे दह दही में विटामिन B12 और राइबो फ्लोविन मौजूद होता है जो हिड़े से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में प्रभावी है दही का सेवन करने से बिलेट प्रेसर की परिसानी दूर हो सकती है दही मेलिटा वालिजम के इस तर में भी सुधार कर सकता है दही विटा से बचाओ कर सकता है पाचन सम्मंधी परिसानियों को दूर करने के लिए जो जाना दही का सेवन लापकारी हो सकता है प्रतिक्षा प्रणाली को मजबूत बनाए रखने के लिए दही काफी फाइदेमंद मना जाता है संक्रमट से सुरक्षित रखने में भी दही काफी संदायक हो सकता है जैसे कि अगर सर्दी जुखाम की परिसानी है और रात यह साम के समय दही का सेवन करते हैं तो इससे आपकी समस्या बढ़ सकती है लेक्टोज अस ही सुड़ता से प्रभावित मरीजों को भी दही खाने से इलर्जी हो सकती है जिसकी वजह से उन्हें सकती है मोटापा और डाइबटीज के मरीजों को चीनी मिलाकर दही का सेवन नहीं करना चाहिए इससे उनकी परिसानी बढ़ सकती है ऐसे ही दही खाने के बहुत सारे फाइदे होते हैं और एत्यदिक सेवन करने पर कुछ नुकसान भी देखने को मिलते हैं अगर आपको पह